के सर सात साल हो गया, एक में दस साल हो गया सर।
मिस्टर, आप लोगों ने हड़तालें की थी, don't raise your voice.
Sir सात साल।
मिस्टर, आप लोगों ने हड़तालें की थी, डोंट रेज योर वॉइस। आप न्यायालय का मजाक उड़ा रहे हो। वहां पे जाके ऑर्डर शीट देखो तो कभी अभियुक्त फरार हो जाएगा, कभी कंप्लेनेंट नहीं आएगा, कभी वकील साहब नहीं आएंगे। और आप वहां मत जाइए, यहाँ पे खड़े होकर रोज देखिएगा, एडजर्नमेंट नहीं देते तो हंगामा मचाते हैं आप लोग। वहां सात साल हो गए, वहां दस साल हो गए, तब कुछ नहीं होता आप लोगों को। आप भले एक्सक्लूसिवली हाई कोर्ट के प्रैक्टिशनर होंगे, आपके इस वक्त मध्य प्रदेश में वकालत करने वाले अंठानवे परसेंट वकील डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के प्रैक्टिशनर्स हैं। क्या मजाक बना के रखा है आप लोगों ने? कोई जिम्मेदारी है आप लोगों की कि नहीं? कोई भी ऑर्डर शीट दिखा दीजिए जब जज कहता है कि साहब मैं नहीं करूंगा, आई एम सॉरी, क्योंकि आपने रेस वॉइस रेस की थी, उसको काउंटर उसी लेवल पे आके करना था।
सर सर वो रेज में
ये कहाँ लिखा है कि डब्ल्यूपी मेंटेनेबल है?
ये सर वन जीरो नाइन में सिर्फ आएंगे। ये ये क्वेश्चन के लिए गया सर।
सर प्लीज मुझे मेरा जो प्रश्न है वो बताओ ना कि डब्ल्यूपी मेंटेनेबल है,
जी जी। वो तो मैंने सर 2007 में जो मैंने दिया था डिवीजन बेंच, और फिर सर वो 2017 वाला भी,
बस वही है ना। ललिता कुमारी का तो हाँ ठीक है ना, कोई इशू नहीं है।
वो दो, और फिर सर दो जी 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 वो जी
डब्ल्यूपी मेंटेनेबल है, बस ये बताओ। कॉग्निजेबल ऑफेंस में एफआईआर करनी पड़ेगी, ये लॉ तो सेटल्ड है, उस पर कोई क्वेश्चन मार्क नहीं हो ही नहीं सकता।
जी
पुलिस को इतना अधिकार हो ही नहीं सकता कि वो कॉग्निजेबल ऑफेंस के इंग्रेडिएंट्स तो हैं और मेरी मर्जी मैं नहीं करता।
जी जी। और सर उसी में ये बता,
परंतु सुनिए सुनिए सुनिए, परंतु अगर वो ऐसा काम करते हैं तो फिर आपके पास क्या रेमेडी है, ये क्वेश्चन है।
और सर सेम वैसी केस में दूसरे थाने एफ आई आर दर्ज कर रहा है सेम। ये सर मैंने नहीं सर, सर आपको बताया रहा
भाई मुझे काहे डांट रहे हो? मैडम से बोलो कि तुम्हारा दूसरा थाना क्या गड़बड़ करता है।
सर, वो दर्ज हो रही वहां सेम बिल्कुल।
हम्म, हम्म।
फिर ये सर
सर ये कौन सी एससीसी में है सर ये वाला?
कौन सा सर वो एक्चुअली न्यूज रिपोर्ट हुआ है तो वो मैंने आप सर नहीं सर वो नहीं
अच्छा, मुझे लगा ये कोई नया जर्नल आ गया। अच्छा, दैनिक भास्कर लिखा है ऊपर, वापस करो यार इसको, क्या करेंगे हम?
जी, वो मैं सर आपको दिखाने के लिए कि सर क्या क्या हो रहा है, लॉर्डशिप नोज एवरीथिंग, बट मैं थोड़ा अपने सेटिस्फेक्शन के लिए सर आपको दिखाना चाह रहा हूँ सर।
पांडे जी,
इसमें फिर मैंने
पांडे जी मैं थोड़ा सा अपना जो अल्प ज्ञान है वो शेयर कर लूं ताकि आपको आर्ग्यूमेंट्स करने का स्कोप थोड़ा सा नैरो डाउन हो जाए, ताकि हम रियल कंट्रोवर्सी पे आ जाएं। कॉग्निजेबल ऑफेंस है तो पुलिस को एफआईआर करनी ही पड़ेगी, ये कानून है। मैं कानून है, एकदम से कुछ निकालो मत, कानून है।
जी
अच्छा, वो फ्लैग निकाल रहे थे।
वो सर एक फिर मैंने लाया सर 2021 का
अरे कानून है, इसमें कोई डाउट नहीं है।
जी, बस मैं वही कि if prima facie offence is made out.
प्रश्न अब ये है, प्रश्न अब ये है कि कानून होते हुए भी पुलिस कहती है मैं नहीं करता, जाओ।
अब इस परिस्थिति को कैसे निपटना है कि ये प्रश्न उठता है, या रिट पिटीशन में जाएँगे या सीआरपीसी में जाएँगे। सीआरपीसी में भी न्यायालय ही जाना पड़ेगा, रिट पिटीशन में भी न्यायालय ही है।
नहीं, if they are refuse
आप, आप सीआरपीसी में क्यों नहीं जाना चाहते? अगर हम कहते हैं वहां पे तो आपको अधिकारियों के चक्कर काटने पड़ेंगे।
सर, एक मैंने कंप्लेंट फाइल किया सर, सात साल हो गया, एक में दस साल हो गया सर।
मिस्टर, आप लोगों ने हड़तालें की थी, don't raise your voice.
Sir सात साल
मिस्टर, आप लोगों ने हड़तालें की थी, don't raise your voice. आप न्यायालय का मजाक उड़ा रहे हो? वहां पे जाके ऑर्डर शीट देखो तो कभी अभियुक्त फरार हो जाएगा, कभी कंप्लेनेंट नहीं आएगा, कभी वकील साहब नहीं आएंगे। और आप वहां मत जाइए, यहाँ पे खड़े होकर रोज देखिएगा, एडजर्नमेंट नहीं देते तो हंगामा मचाते हैं आप लोग। वहां सात साल हो गए, वहां दस साल हो गए, तब कुछ नहीं होता आप लोगों को। कितना हंगामा होता है मेरी कोर्ट में एडजर्नमेंट के नाम के ऊपर। Don't, don't abuse your defend your society, your institution, otherwise you, you will be the first loser.
sir हमने
आप भले एक्सक्लूसिवली हाई कोर्ट के प्रैक्टिशनर होंगे, आपके इस वक्त मध्य प्रदेश में वकालत करने वाले अंठानवे परसेंट वकील डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के प्रैक्टिशनर्स हैं। आप यहाँ खड़े होकर डिस्ट्रिक्ट कोर्ट को अगर अब्यूज करेंगे, then your, you और your clients और your colleagues will lose the cases. और जब आप फर्स्ट अपील, सेकंड अपील और बेल्स और ये सब फाइल करते हैं ना, सब आपकी चली जाएंगी। अपने गिरेबान में झांकना है आपको भी और मेरे को भी। हमने जब झांकने की कोशिश की, आप लोगों ने हड़ताल खड़ी कर, कर दी थी। हमसे जल्दी काम मत करवाना आप। क्या मजाक बना के रखा है आप लोगों ने? वो जिम्मेदारी है आप लोगों की कि नहीं? कोई भी ऑर्डर शीट दिखा दीजिए जब जज कह दे कि साहब मैं नहीं करूंगा, दस साल तक मैं नहीं करूंगा, पिटीशन फाइल करेंगे, उसके बाद एडजर्नमेंट मांगने शुरू कर देंगे। जब हम मना कर देते तो हंगामा मचाते हैं। उसके ऊपर क्या विचार हैं आपके?
सर गलत है, नॉर्मली हम लोग सर प्रयास नहीं sir.
गलत है, यस, बस चलो ठीक है। आई I am sorry क्योंकि आपने रेस वॉइस रेस की थी, उसको काउंटर उसी लेवल पे आके करना था।
मैं सर वो रेज मतलब मैं सर बताना चाह रहा हूँ, मैं, मैं कोई
पांडे जी, पांडे जी, आप समझ लीजिए, इस इंस्टीट्यूशन को खोखला करने पे आप लोगों की ही बिल्डिंग गिरने वाली है और उसमें आप लोगों ने भी दब जाना है। ये आप लोग बहुत बड़ी गलतफहमी पर जी रहे हो कि इस संस्था को कमजोर कर दो तो आपका कद बढ़ जाएगा। कद नहीं बढ़ेगा, उस गिरी हुई बिल्डिंग में आप भी दब जाएंगे, याद रखिएगा। चलिए सर, आपका कहना है कि आप डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में या मजिस्ट्रेट के यहाँ इसलिए नहीं जाएंगे क्योंकि वहां देर होती है।
सर फिर ये दे रहा है दो नहीं, वो मैं सर नहीं बोलूँ, मैं तो इसमें ये कह रहा हूँ सर, मैं इसमें ये कहना चाह रहा हूँ sir in which by way of writ petition or criminal any manner whatever free of the person मतलब they can approach.
चलो
Sir इसमें अब 2021 सर है S C W four seven two six.
दीजिए वो।
In which, my lord, that under the scheme Prime Minister, the house has been constructed for the scheme, but no house has been constructed, inquiry has been conducted, thereafter file PIL. In PIL, Honorable High Court, Maharashtra High Court has directed to register an FIR. FIR has been registered, thereafter they go to the Supreme Court for posting of FIR and High Court has no jurisdiction. Under the Supreme Court, मतलब in which that the petition has been dismissed, SLP has been dismissed. And they say High Court which has been directed for registered registration of FIR is correct.
Pandey ji एक चीज बताऊं, हमने ग्वालियर में जाके मना कर दिया कि हम तो नहीं ऑर्डर्स करेंगे ऐसे, ठीक है। तो एक दिन वकील साहब बाद में डेजिग्नेट हुए, हमारे ही आर्ग्यू किए हुए <laughs> आठ केसेस लेके आए ऑर्डर्स, जिसमें एफ आई आर के कंसिडरेशन के ऑर्डर्स थे। पता क्या कहते हैं, जब आप वकालत करते थे तब ये कानून सही था, अब आप जज हो गए तो कानून गलत हो गया, ये क्या है? मैंने कहा ये अपनी अपनी सोच है सर, अब हमारी सोच ठीक हो गई। चलिए ये इंपॉर्टेंट नहीं था सर, इंपॉर्टेंट नहीं था।
ये
अब मैं सुनिए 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 सुनिए, अब मैं आपको असली बात बताता हूँ। एक पिटीशन उन्होंने बाद में पाँच छः महीने के बाद ये कंप्लेनेंट साइड के फाइल्स पे, जिसमें कि हाई कोर्ट ने कहा था कि ये वो टीआई देखेगा, अगर बनता है तो कर दे, यही ऑर्डर्स होते हैं। और जहां हाई कोर्ट का ऑर्डर होता है तो टीआई वीआई को अंग्रेजी समझ में आती कि नहीं आती, मैं नहीं कहूंगा, वो एफआईआर कर ही देता है। वही वकील साहब खड़े होते हैं, because of the innocuous order passed by the High Court, I have been made an accused, and, and for this status of the petitioner, who is responsible? आपने ना तो उसके मेरिट्स देखे ना कुछ किए, चार लाइन को ऑर्डर पास किया। मैं आपको एग्जैक्ट वर्ड्स बता रहा हूँ। मैं सुनता रहा, मैंने उनको मना नहीं किया, मैंने कहा बोल लो बेटा, जितनी भड़ास बोलोगे अभी उसका मजा मैं ही लूंगा। तो मैंने कहा वकील साहब पंद्रह मिनट आपने चिल्ला लिया ना हाई कोर्ट के ऊपर, मैंने कहा पांच महीने पहले क्या बोल रहे थे यार? ये साहब आपको कानून, जब वकील थे तब आपको कानून गलत सही लगता था, आज वही कानून गलत लगने लग गया। मैंने कहा क्या हो रहा है पंद्रह मिनट से? अब आप मुझे ये बताइए कि आपकी कही हुई बात हम एक्सपर्टी सुन के थाने को ये कह दें कि यार तुमको जो अच्छी तरह के कर दो, राइट?
नहीं सर, हम
सुनिए सुनिए सुनिए, और थानेदार हाईकोर्ट का आदेश है ये मानते हुए बोनाफाइडली एफआईआर कर देता है। उस आदमी का क्या दोष जिसके के उसके खिलाफ एफआईआर हाई कोर्ट के इनोक्वस डायरेक्शन पे हो गई, जबकि तथ्यों पे कोई डिस्कशन नहीं हुआ। अगर आप कंप्लेंट फाइल करेंगे तो हमारा मजिस्ट्रेट आपका कंप्लेंट देख के, जिसमें अभी एविडेंस नहीं हो, स्टेटमेंट नहीं होना है, एक सौ छप्पन तीन का ऑर्डर कर सकता है और उसके बाद फिर वो आगे कार्रवाई करेगा। अगर उसको लगता है कि इसमें एफआईआर करने का डायरेक्शन की जरूरत नहीं, आपसे स्टेटमेंट्स लेगा, जुडिशियल स्क्रूटनी करेगा। ये प्रोसीजर कंप्लेनेंट और एक्यूज दोनों के राइट्स को बैलेंस करता है कि नहीं करता है?
सर एक मैंने और धगड़
अरे आप मेरी बात बताओ अब, क्या मजिस्ट्रेट, दो चीजें हैं, बिना कॉग्निजेंस के 156 थ्री का ऑर्डर कर सकता है, और कॉग्निजेंस ले लिया तो वो फिर उसको पढ़ने के बाद 202 की इंक्वायरी करा के भी वो कॉग्निजेंस ले सकता है। जुडिशियल माइंड है ना, हम यहाँ पे मेरिट्स देख रहे हैं ना टीआई मेरिट्स देख रहा है और एफआईआर हो रही है। और फिर जब वो जिस आदमी के खिलाफ एफआईआर होती है, फिर जब वो छटपटाता है तो फिर आके हाई कोर्ट को बुरा भला देता है। और ये ग्वालियर में वही वकील साहब थे जो कह रहे थे कि वो दो महीने पहले कानून सही था, दो महीने के बाद कानून गलत हो गया आपके हिसाब से। यहाँ तक सुनाया गया था मेरे को सर, हम भी थे,
सर सर मैं इसीलिए सब जजमेंट आपके सामने रखे कि सर इसको आप डिस्टिंग्विश कम से कम कर देंगे।
इसीलिए हम तो
मैं इसीलिए
नहीं कर पाएँगे डिस्टिंग्विश सर, क्योंकि हमारा जजमेंट रेफर हुआ था डीबी में और डीबी ने स्पेसिफिकली अपहेल्ड करते हुए इसी ग्राउंड को अपहेल्ड किया है कि writ petition is not maintainable. Specific यही क्वेश्चन।
सर ये मैंने डी
अरे वो उसमें ये डिसाइड नहीं हुआ है, मैंने देख लिया, इसलिए मैं पहले कोई कमेंट नहीं किया था। कुछ नहीं डिसाइड हुआ है उसमें कि ये रिट पिटीशन मेंटेनेबल है कि नहीं। वो पूरा जजमेंट जो आप पैराग्राफ पढ़ रहे हैं उससे पहले सिर्फ यही है कि 154 का अगर इंफॉर्मेशन है whether it is mandatory on the part of the IO to register the FIR और नॉट, उसके बाद एक पैराग्राफ आया है उसमें, और उस पैराग्राफ में भी कोई लॉ एज सच डिसाइड नहीं हुआ है कि whether writ petition is maintainable और not. When this question was specifically referred to the was challenged in WA, WA में श्वेता भदौरिया में डीबी ने होल्ड किया है कि no writ petition is not maintainable, you have an alternative remedy. तब जाके हमने डांट खानी बंद हुई थी हमारी, नहीं तो हम तो रोज डांट खाते थे कि वाह साहब आप तो करते ही नहीं हो। सर हमारा मजिस्ट्रेट वहां पे जुडिशियल माइंड अप्लाई करेगा ना। आपको तकलीफ, आपकी तकलीफ बिल्कुल सही है पांडे जी, देर लगती है, और देर लगने के लिए एक कंट्रीब्यूटरी एलिमेंट कौन है सर? आप लोग हो कि नहीं? हम भी हैं। आप एडजर्नमेंट मांगते हो, डर के मारे हम एडजर्नमेंट दे देते हैं। हम भी हैं कि आज बहुत सारे केसेस हैं, चलो बढ़ा दो यार, उससे सिस्टम को नुकसान हो रहा है, लोगों का विश्वास उठ रहा है। आपका ये स्टेटमेंट डिस्ट्रिक्ट कोर्ट के ऊपर या मजिस्ट्रेट के ऊपर कुछ अविश्वास का एलिमेंट रखता है कि नहीं रखता है सर? कि सात साल लगते हैं, दस साल लगते हैं। अपन उसको सर गहराई से सोचें, हम और आप जिस बिल्डिंग या जिस इंस्टीट्यूशन का हिस्सा है उसके लिए गहराई से सोचें कि ये दस साल लगते हैं, क्या अविश्वास की शुरुआत हो गई है कि नहीं हुई है? पांडे जी
सर मैं ये बता रही है सिक्स
अरे हुई कि नहीं हुई? हो गई है। और अगर ये बिल्डिंग गिर गई,
अपना अस्तित्व।
सुनिए सुनिए, हाँ यस, ना तो हम बचेंगे ना आप बचेंगे।
सर मैं रिक्वेस्ट ये कर रहा था सर ये सिक्सटी फाइव ईयर्स सीरीज है। और दूसरा सर मैं ये नहीं कह रहा हूँ सर आप आदेश करें, मेरा ये कहना सर कि आप केवल रिपोर्ट सर स्टेटमेंट रिकॉर्ड हुए केवल उतना भर मंगवा ले, मैं नहीं कह रहा हूँ सर कि आप कुछ करें, बस।
इतनी भाषण देने का कोई असर नहीं है। चल one eight zero three nine oblique twenty twenty four, इसको मैं लिखा दूँगा इसमें, क्योंकि मुझे थोड़ा सा डिटेल में दिखाना पड़ेगा, तो मैं कर दूँगा। बस पांडे जी मेरा इतना ही है, इस इंस्टीट्यूशन को कमजोर करने के बजाय हम और आप इसको और मजबूत करें। लोगों का विश्वास बनेगा तो समाज में कानून व्यवस्था और सुदृढ़ होगी।
सर एक थोड़ा सा एक आपकी एक एमसीआरसी भी थी, आप ही ने डिसाइड किया था, one three four five seven oblique चौबीस है।
हमने एफ आई आर क्वैश की होगी।
वो एफ आई आर सर क्वेश्चन के लिए था, पर आपने सर जो वर्डिक्ट जो
अरे सुनिए सुनिए, या तो क्वैश की होगी या वो खारिज की होगी,
नहीं वो क्वेश्चनिंग ऑफ एफ आई आर के लिए आए थे तो आपने पिटीशन खारिज की है फोर एटी टू, फोर एटी टू पर आपने सर, सर मैं बता दूँ तो उसमें पैराग्राफ नंबर सर ट्वेंटी
की होगी ना, मेरिट्स के ऊपर कंसिडर हुआ ना, मेरिट्स के ऊपर कंसिडर हुआ था ना। नहीं सर नहीं। अब आप मुझे ये बताइए, आपकी अभी गवाहियाँ नहीं हुई हैं, ठीक? सुनिए सुनिए सर, अब आप आ जाइए सर, जो अभी नया नागरिक सुरक्षा संहिता है 223, अब तो तो सस्पेक्ट को भी हियरिंग का अपॉर्चुनिटी मिलने लग गई है सर, और आप हमसे बिल्कुल एफ आई आर करवाए जा रहे हो।
सर 2014 वाला भी
मैंने सब नोट कर लिया सर, वो सारे जजमेंट किताबें रखिएगा साथ में।
Twenty-six, Shri Aniruddha Kumar Mishra.
सर हमने भी आवाज़ तेज कर ली थी, अब आपने तो उसकी अपनी गलती नहीं मानी, पर हम कहते हैं कि हमको रिएक्ट नहीं करना चाहिए।
नहीं सर, मैं, मैं गुस्सा होके नाराज मत चिल्ला नहीं, मैं,
पांडे जी, आपका वो सेंटेंस इस संस्था को कमजोर करने वाला सेंटेंस था।
मैं सॉरी बोले
आप मेरे पे चिल्ला लीजिए, मुझे परवाह नहीं है, क्योंकि अब मेरा आपका मेरे पे चिल्लाना संस्था के ऊपर इफेक्ट नहीं करता है। और अगर हमने अपनी संस्था को खोखला कर दिया और हम और आपका अस्तित्व समाप्त हो जाएगा और समाज में अव्यवस्था फैलने की संभावना बढ़ जाएँगी। अगर आपको लगता नहीं है कि ऐसा मेरा कहना गलत सही है तो एकोमोडेशन कंट्रोल एक्ट की फाइलिंग कितनी बच गई ये बता दीजिए। तो क्या दुकानें खाली नहीं हो रही हैं, मकान खाली नहीं हो रहे हैं? और तो और मजिस्ट्रेट कोर्ट में जाने में 10 साल लगेंगे, क्या ये अविश्वास की निशानी नहीं है? ये आगे जाके हमें बहुत बड़ा और हमारे समाज को बहुत बड़ा नुकसान पहुँचाने वाला एक सही एटीट्यूड है आपका। इसको हमें ठीक करना पड़ेगा सर, बहुत जल्दी करना पड़ेगा, ये मेरा मानना है। आई मे बी रॉन्ग, पर आपका रिएक्शन जो था मुझे लगा कि ये सोसाइटी या इस इंस्टीट्यूशन पे अटैक आ रहा है, इसलिए मैं रिएक्ट किया था।
एक्चुअली माफ।
इंटेंशनली नहीं होता है सर। आपका वो जो अविश्वास था, गुस्से वाला, ये पक्षकार का अविश्वास था कि क्या करूँगा वहाँ जाके दस साल लग जाएँगे। आज अकोमोडेशन कंट्रोल एक्ट में लोग आने के बजाय शॉर्टकट अपना रहे हैं, क्यों? क्या करेंगे? दो जनरेशन लग जाएँगे। ये एक ज्वलंत प्रश्न है सर, इसको अपने को समझना पड़ेगा। और एडजर्नमेंट्स को जहाँ तक हो सके ना मांगे, बाकी बोर्ड से नहीं बोलूँगा सर।